नमस्कार, स्वागत है आपका newsnasha में। लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम जब सत्य डोलता है तो Ashok wankhede बोलता है। सत्य आज दुर्भाग्य से लोकसभा में डोला है, राज्यसभा में डोला है, संसद के उस लोकतंत्र के मंदिर में डोला है। आज एक सांसद ने सवाल उठाया सत्ता पक्ष पे कि मणिपुर में जो महिलाओं के साथ हो रहा है, कम से कम सत्ता पक्ष की महिलाएं तो सामने आके बात करें, प्रधानमंत्री तो मौन है। इस आरोपों से तिलमिलाई महिला बाल विकास मंत्री आदरणीय smriti irani जी ने जो बोलना शुरू कर दिया, उन्होंने कहा कि आपको नैतिक बल ही नहीं है सवाल पूछने का। सवाल सिर्फ महिला सांसद बोले या महिला नेता बोले वो नहीं है, सभी ने निर्भर्त्सना करनी चाहिए। लेकिन फिर छत्तीसगढ़, राजस्थान, बिहार में भी जो हो रहा है उस पर भी चर्चा होनी चाहिए। उन्होंने फिर एक सत्य बोला, उन्होंने कहा मणिपुर की आग तो राहुल गांधी ने लगाई है, मणिपुर को आग के खाई में राहुल गांधी ने धक्के लाई है, राहुल गांधी है जो वहां से आग लगा के आए और हमें पूछते हैं कि चर्चा करनी चाहिए। ये सत्य बुरी तरह से डोला। सवाल यह है कि जो मणिपुर में हो रहा है, क्या वैसी ही घटनाएं छत्तीसगढ़, राजस्थान, बिहार में हो रही है क्या? क्या बिहार के पुलिसों ने या राजस्थान पुलिस ने या छत्तीसगढ़ पुलिस ने महिलाओं को प्रोटेक्शन देने के नाम से जंगल से उन्हें लाकर क्या हुजूम के हवाले किया है? क्या भीड़ के हवाले किया है? परोसा है? एक महिला होने के नाते और खासकर वो एक्ट्रेस smriti irani जो इस देश के हर घर में वो तुलसी का किरदार, उनका सास भी कभी बहू उस, उस फिल्म, उस सीरियल का हर घर में जगह बनाई हूं, तो बहू हो तो ऐसी क्या स्त्री, क्या डेडिकेशन परिवार के लिए।
अपनों के लिए चंदन के जैसी झींचने वाली ये महिला। लेकिन रियल लाइफ और रियल लाइफ ये अलग होते हैं। सिनेमा के पर्दे पे या जो आप टीवी पे देखते हो वो सत्य हमेशा डोलता है जब व्यक्तिगत रूप से आप इन लोगों को मिलते हो। आज घिन आ रही थी ये सुन के कि मणिपुर में जो हो रहा है उसकी तुलना आप छत्तीसगढ़, राजस्थान, बिहार छोड़िए, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, आसाम, यहां पे होने वाले अत्याचारों पे भी नहीं कंपेयर किया जा सकता, क्योंकि वो जिनोसाइड है। उस चीज को देखते हुए स्वयं देश के प्रधानमंत्री ने कहा हो उनके हृदय में पीड़ा है और क्रोध है। क्या कभी प्रधानमंत्री जी ने छत्तीसगढ़, राजस्थान, बिहार के महिलाओं के उत्पीड़न के लिए दिल में क्रोध और पीड़ा बताई है? क्योंकि उनको सिर्फ क्रोध और पीड़ा वही होती है जहां उनका राज्य है या उनके पार्टी का राज्य है। क्या महिलाओं के अत्याचार भी अब पार्टियों में बंटने लगे हैं? महिलाओं के अत्याचार भी आईपीएल के क्या रिकॉर्ड हो गए हैं कि मेरे व्यभिचार से तुम्हारे व्यभिचार कम, तुम्हारे व्यभिचार से मेरे व्यभिचार ज्यादा। ये कहां का कानून है? जब आप सवाल पूछते हैं तो ये सवालों का जवाब देने के बजाय दूसरा सवाल दागते हैं कि आपको नैतिक अधिकार नहीं है। तो क्या नैतिक अधिकार महिला बाल विकास मंत्रालय पे बैठने का भी है? जिस महिला ने कोर्ट में झूठा एफिडेविट दिया हो, क्या वो उन्हें अधिकार है? वो शिक्षा मंत्री भी रह चुकी है जिनके डिग्री को लेकर हमेशा बातें हुई है, क्या उन्हें नैतिक अधिकार है? हर चीज राजनीति की भेंट चढ़ाई जाती है। दूसरा सत्य डोला जब उन्होंने कहा राहुल गांधी ने मणिपुर को जलाया, राहुल गांधी तो कम से कम इतना दम दिखा गए कि जलते हुए मणिपुर में जाके लोगों से मिलने की हिम्मत उनको थी और वो गए, उन्होंने वहां बात की। 29 जून 2023 को राहुल गांधी ने मणिपुर का दौरा किया, सिक्योरिटी उनके साथ थी, वो गवर्नर को मिले, सिविल सोसाइटी के लोगों को मिले, वो रिलीफ कैंप में गए, लोगों से मिले, मणिपुर पुलिस उनके साथ थी, पूरा कुनबा उनके साथ था। वहां ऐसा क्या उन्होंने किया जो आग के हवाले लगाया, ये बताना चाहिए smriti irani को। और यदि सदन के पटल पे आपने बोला राहुल गांधी ने आग लगा दी, तो फिर राहुल गांधी बाहर क्यों है, जेल के अंदर क्यों नहीं?
तीन मई से जो आग लगी थी, वो आग तीन मई से आग जो लगी, चार मई को जो हत्याकांड हो गया, वो जो बर्बरता का वीडियो मार्केट में आया। राहुल गांधी तो 29 जून को गए, 26 दिन बाद गए। तो क्या 26 दिन में मणिपुर में शांति बनी हुई थी? इसी 26 दिन में वहाँ हथियार लूटे गए, इसी 26 दिन में वहाँ हत्याएँ हुई, इसी 26 दिन में वहाँ पुलिस प्रोटेक्शन में लोग मारे गए, इसी 26 दिन में वहाँ वो घिनौना कांड भी हुआ जिसके वीडियो सामने आए हैं। इसी 26 दिन में ऐसे सैकड़ों कांड हुए, ऐसे वहाँ के मुख्यमंत्री कहते हैं। इन्हीं 26 दिनों में केंद्र के एक मंत्री का घर फूका गया तो उन्होंने कहा कि कानून व्यवस्था ध्वस्त हो गई। राहुल गांधी तक मणिपुर नहीं गए। मैं राहुल गांधी को प्रोटेक्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं डेट वाइज सिलसिलेवार आपके सामने चीजों को रख रहा हूँ, तथ्य आप जानिए। आग किसने लगाई? कोई बुझाने गया तो उस पर आरोप लगाते हैं कि आपने आग भड़काई है, और यदि आपके आरोपों में दम है तो आपकी सरकार इतनी कमजोर कैसी है कि आग लगाने वाला खुलेआम घूम रहा है, उसके पार्टी के लोग हंगामा कर रहे हैं और आप हाथ पे हाथ धरे बैठे। घसीटिए उनको जेल में, डालिए उनके जेल में। smriti irani जी ने एक और बोला, लाल डायरी पे भी चर्चा होनी चाहिए, यकीनन चर्चा होनी चाहिए। क्या है लाल डायरी? राजस्थान में राजेंद्र गुधा नाम के एक मंत्री थे, अपने ही सरकार को घेर रहे थे, उनको बर्खास्त किया गया। उसके बाद में उन्होंने कहा कि एक लाल डायरी है जिसमें मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और उनके बेटे वैभव गहलोत के कुछ लेन देन का हिसाब है। उन्होंने कहा कि जब मुख्यमंत्री के नजदीकी धर्मेंद्र राठौड़ के यहाँ इनकम टैक्स ने रेड की तो तब ये डाल लाल डायरी को जब्त कर ले गए। उसके बाद मैंने अशोक गहलोत के कहने पे 150 सीआरपीएफ के जवान जहाँ निगरानी करते हो उनके बीच में फिल्म स्टाइल में जाके वो डायरी चुरा के लाया। अशोक जी ने मुझे बहुत धन्यवाद दिया, कहा कि तुम्हारी वजह से मैं मुख्यमंत्री हूँ। उसके बाद वो डायरी उन्होंने जलाने के लिए बोला, लेकिन मैंने जलाई नहीं। यह है वो डायरी, ऐसी डायरी घुमाते हैं। तीन साल पुरानी ये केस है जब राजेंद्र राठौड़ के, धर्मेंद्र राठौड़ के यहाँ रेड हुई थी। तीन साल पुरानी डायरी जब लाई और उसमें हिसाब रखा होगा तो एक साल, चार साल पुरानी डायरी, और जो डायरी हिलाते वो नई डायरी है। जो आदमी रिकॉर्ड पे ये कहता हो कि मैंने आईटी के ऑफिस में जाके सीआरपीएफ के जवानों के बीच में फिल्म स्टाइल में घुस के ये डायरी चोरी करके लाया, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के रिकॉर्ड होता है कि हर चीज जो जब्त होती है उसका पंचनामा होता है। क्या पंचनामे में वो लाल डायरी मिसिंग है? और यदि गुनहगार सामने है जो कहता है कि मैंने चुराई है, तो फिर आज smriti irani को जवाब ये देना होगा, उनकी सरकार का आईटी डिपार्टमेंट इतना नाकारा हो गया कि सबूत सामने है चोर खुद गवाही दे रहा है और फिर भी अरेस्ट नहीं, क्योंकि राजेंद्र गुधा विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं। उस डायरी में कुछ होता और वाकई डायरी पकड़ी गई होती तो अभी तक अशोक गहलोत जेल में होते। सत्य यहां भी डोलता। तो आज जो smriti irani ने जो बोला वहां सत्य भयानक रूप से डोला। और सबसे भयानक बात यह है कि मणिपुर में महिलाओं के साथ होने वाले अत्याचारों, अत्याचारों की तुलना दूसरे राज्य के अत्याचारों की तुलना से वो उस अत्याचार का दर्द और पीड़ा कम नहीं होता। शायद जिनके दिल में दिल नहीं है, जिनके सीने में दिल नहीं है, जिनको पीड़ा और क्रोध ये शरफ वक्तव्य में होते हैं, पीड़ा और क्रोध जब होता है तो ऐसा बयान कोई देने का सोच भी नहीं सकता जो आज smriti irani जी ने दिया। इसलिए सत्य डोला तो Ashok wankhede बोला। आज इतना ही, कल फिर आऊंगा किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर।